Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, full sweater, jacket, ladies cardigan, कोटी, ब्लाउज, बच्चों के all project, frock, cap, blanket, girls sweater आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर कंप्लीट कर लेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे ऐसे, ये देखिए ये एक फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा ऐसे कर लेंगे इस तरीके से और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको लेफ्ट नीडल से उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे इस तरीके से। देखिए अब नेक्स्ट हमें सेम प्रोसेस रिपीट करना है। ये धागा अपनी ही साइड रहेगा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर देखिए इस धागे को ऐसे ले जाएंगे, ये देखिए इस साइड से, और सिलाई में लपेटते हुए धागे को आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम लेफ्ट नीडल से उठाएंगे, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप कर लेंगे इस तरीके से। देखिए अब नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड रहेगा, एक फंदा हमने बिना बुने उतारना है, फिर धागे को ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे लपेटते हुए आगे लाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर इस फंदे को देखिए जो बिना बुने उतारा है इसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। फिर नेक्स्ट देखिए धागा अपनी साइड रहेगा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर देखिए जो धागा अपनी साइड है इसको ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे लपेटते हुए आगे लाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर ऐसे सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर देखिए बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड रहेगा, एक फंदा हमने ऐसे ही बिना बुने उतार लेना है, फिर धागा ऐसे सिलाई में लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर इस फंदे को देखिए आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, ये धागा अपनी साइड रहेगा, एक फंदा हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है और देखिए धागा ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई में लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे और देखिए लास्ट वाला फंदा धागा पीछे करेंगे और सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे फर्स्ट रो में हमने यही प्रोसेस रिपीट करते हुए अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदा हमने ऐसे उल्टा बुन लेना है। ये फंदा उल्टा बुनना है, धागा देखिए अपनी साइड रहेगा ऐसे। और देखिए जो नेक्स्ट देखिए जाली वाला फंदा है, इसको हम ऐसे बिना बुने उतारेंगे। फिर देखिए ऐसे इस धागे को सिलाई में लपेटते हुए आगे लाएंगे और देखिए नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन लेंगे इस तरीके से। अब देखिए जो फंदा हमने ऐसे बिना बुने उतारा है, इसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे इस तरीके से। देखिए ये देखिए, फिर देखिए नेक्स्ट ये धागा अपनी साइड रहेगा, नेक्स्ट फंदा हम ऐसे उतारेंगे। फिर देखिए सिलाई में इस धागे को लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर देखिए इस फंदे को जो हमने बिना बुने उतारा है, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट धागा अपनी ही साइड रहेगा, फिर नेक्स्ट फंदा ऐसे उतार लेंगे। जो जाली से बना फंदा है इसको हमने बिना बुने उतारना है। फिर सिलाई में धागा लपेट लेना है और आगे लाना है और एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो जाली वाला फंदा हमने बिना बुने उतारा है, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे इस तरीके से। देखिए फिर धागा अपनी साइड, ये देखिए जाली वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेट लेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर देखिए ये जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड। फिर देखिए इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा। फिर बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड रहेगा, जाली वाला फंदा हमने बिना बुने उतारना है। फिर ऐसे सिलाई में धागा लपेट के आगे लाना है, एक फंदा उल्टा बुनना है। फिर लास्ट, फिर देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको हम ऐसे उठाएंगे, लेफ्ट नीडल से आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। लास्ट के देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे इस तरीके से, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा। ये देखिए ये धागा अपनी साइड रहेगा ऐसे, और सिलाई में लपेट लपेट लेंगे धागे को एक जाली डालने के लिए। और नेक्स्ट देखिए हमने दो फंदे एक साथ बुनने, ये देखिए दो का एक कर लेंगे इस तरीके से। फिर धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए। नेक्स्ट देखिए दो फंदे, ये देखिए धागा अपनी साइड रहेगा, फिर ऐसे जाली डालेंगे सिलाई में धागे को लपेटते हुए और दो का एक कर लेंगे।
ये देखिए, फिर यहाँ पे देखिए इस तरीके से एक जाली डालेंगे सिलाई में धागे को लपेटते हुए, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे। ये देखिए धागा देखिए ये अपनी साइड है, फिर इसको ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई में लपेटते हुए फिर आगे लाएंगे और फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर यहाँ पे सिलाई में धागा लपेटेंगे जाली डालने के लिए, फिर नेक्स्ट देखिए दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए इस तरीके से ये दो का एक कर लेंगे। फिर लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए ये पहला फंदा हमने ऐसे उतार लेना है। अब देखिए नेक्स्ट एक दो, ये दो फंदे उल्टे बुने। दो फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए यहाँ पे धागा अपनी साइड रहेगा और देखिए जो जाली से बना हुआ फंदा है इसको ऐसे बिना बुने उतार लेंगे। फिर ऐसे देखिए धागे को आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो जाली से बना हुआ फंदा हमने बिना बुने उतारा, आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको ऐसे स्लिप करेंगे। फिर धागा अपनी साइड है और नेक्स्ट फंदे को हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। फिर धागे को देखिए ऐसे ले जाएंगे और सिलाई पे लपेटते हुए आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा। फिर इस तरीके से ये देखिए इस फंदे को स्लिप कर देंगे। धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप। फिर धागा अपनी साइड रहेगा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे जो जाली से बना है। फिर ऐसे सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर ये देखिए आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इस फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर धागा अपनी साइड रहेगा, जाली वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए अब बिना बुना फंदा हमने आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेना है इस तरीके से, और लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। फिफ्थ रो में देखिए ये पहला फंदा उतार लेना है, पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए यहाँ पे धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए। हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है। धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए ऐसे, और फिर सिलाई में लपेटते हुए धागे को एक बार फिर आगे लाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए ये दो का एक किया, फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे इस तरीके से जाली डालने के लिए, और नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए सिलाई में देखिए ऐसे धागा लपेटेंगे और नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर हम यहाँ पे सिलाई में धागा लपेटेंगे जाली डालने के लिए और नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे। फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे। फिर हमने सिलाई में धागा लपेट लेना है, दो फंदे एक साथ बुनेंगे। फिर देखिए यहाँ पे सिलाई में धागा लपेटेंगे जाली डालने के लिए और दो फंदे एक साथ बुनेंगे। इस तरीके से लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा ऐसे उल्टा बुन लेंगे। फिर देखिए धागा अपनी साइड रहेगा यहाँ पे, और जो ये नेक्स्ट फंदा है इसको हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। फिर इस तरीके से हमने धागे को आगे लाना है और नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनना है। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप कर देंगे। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागे को ऐसे सिलाई में लपेटेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए इस फंदे को जो हमने बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप करेंगे। धागा फिर अपनी साइड रहेगा, नेक्स्ट फंदा बिना बुने सिलाई में धागा लपेटेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करना है, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेट लेंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर ये फंदा देखिए जो हमने बिना बुने उतारा आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। अब धागा ऐसे पीछे ले जाएंगे, सिलाई पे लपेटते हुए धागे को आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा। अब जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के इसको स्लिप करेंगे। फिर एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, सिलाई में धागा लपेटेंगे, एक फंदा उल्टा। फिर इस फंदे को देखिए आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। लास्ट के देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। सिक्स रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.